असलाम वालेकुम फ्रेंज वेलकम बाक टू माई चानल मैं हूँ अर्शीन और आज मैं आपको सिखाऊंगी कैसे बनाते हैं इमली की चटनी तो उसके लिए हमने यहां लिया है वन टीकप थिक इमली पेस्ट मैंने इमली को सोग करके रखी ती पानी में और फिर उसके बाद पूरी इमली को एक स्ट्रेनर में दालके यानि एक छन्डी में दालके अच्छे सुसका पल्प मैंने निकाल ली ती यहां मैंने ली हूँ आठ खजूर और उसे थोड़े पानी में मैंने भिगा ली हूँ तो वो जब सौफ हो जाएगी तब हम उसे ग्राइंड कर लेगे य यह है 1.5 टी स्पून रेड चिली पाउडर, 1.4 टी स्पून जीरा पाउडर और 1 टी स्पून ब्लैक सॉल्ट तो अब हम एक मिक्सर गोल में यह सारा पल्प दाल दे गए यह सारे ड्राइ मसाले और यह खजूर जो हमने सोक किये थे यह पानी से निकाल कर हम दाल दे गए और इसे ठीक तरह से ग्राइंड कर लेगे तो देखिए मैंने थोड़ा सा पानी दाल के चटनी को ग्राइंड कर लिए और हमारी इमली की चटनी रेडी है आप इस चटनी को सारी चाट आइटेम्स में यूज कर सकते हैं थैंक यू फो वाचिंग मैं वीडियो